नमस्कार दोर्तों, अनपम ग्यान चनल पाप का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लेकर आये हैं भागवान महाबीर की जरम भूमी तथा गौतमबुद की करम भूमी बैसाली जिले के बाले में। मैं हूँ अनपम अलोग और आप देख रहें अनपम ग्यान। बाल आगमन हुआ है। भागवान बुद्ध के समय 16 महाजवन पदों में बैसाली का इस्तान मगद के समान महत भूम था। इतिहांसिक महत प्याला में आज या जिला राष्टिय अस्तर के संस्थाओं तता केला आम और लिच्ची उत्वादन के लिए जाना जाता है। एक प्रसिद बलायला जिल है जो 263 एकर में पहला हुआ है। बैसाली जिले का इतिहांस। बैसाली का नाम करन रमायन काल के राजा विशाल के नाम पर हुआ है। विश्नु पुरान में इस छेत्र पर आज करने वाले 34 राजाओं का उलेख है। जिसमें पर्थम नभग तथा अंतिम सुमती थे। विश्व को सर पर्थम गरतंत्र का जियान कराने वाला अस्थान बैसाली ही था। आज विश्विक अस्तर पर जिस लोकसाही को अपनाया जा रहा है। वह यहां के लिचली सासकों की ही देर है। इसापुर्व चठी सदी के उत्तर अवर मद्ध भारत में दिक्सित हुए सोरे महा जनपदों में वैसाली का अस्थान अति महतुन था। जियान प्राफ्ती के पांच बर्स बाद भागवान बुध का वैसाली आलमन हुआ जिसमें वैसाली की प्रशिद नगर बधु आमरपाली सहित 84 हजार नागरिक संग सामिड हुए। वैसाली के समिट कोडुमा में भागवान बुध का अंतिम संबोधन था। पांच बी तथा चटी सदी के दौरान प्रसिद चीनी यात्री फईयान तथा हुएंत संग ने वैसाली का भ्रमन कर यहां का भव्य बढ़न किया है। यहीं पर 599 इसा पूर में जयन धर्म के 24 में तिर्थकर भागवान महवीर का जन्म कुंडगराम में हुआ था। ग्यात्रीक कुंड में जन्में भागवान महवीर यहां 22 बरस्तक रहे। इस तरह बैसाली जयन धर्म तथा बहुत धर्म का केंद्र रहा है। पूर्व भारत में मुश्लिम सासकों के आगमन के पूर्व बैसाली मितला के करनाट बंसों के अधिन रहा है। लेकिन जल्द ही यहां ग्यासुदिन एवाज का सासन होगा। 1323 बे तुगलग बंस के सासक ग्यासुदिन तुगलग का राज हुआ। इसी दौरान बंगाल के एक सासक हाजी इलियास सा ने 1345 इसवी से 1370 इसवी तक यहां सासन किया। 24 सदी के अंत में तिरहुद समेत पूरे उत्री बिहार का नियंत्रन जौनपूर के राजाओं के हाथ में चला गया। जो तब तक जाली रहा जब तक दिली संतनत के सिकंदर लोधी ने जौनपूर के सासकों को हराकर अपना सासन अस्तापित नहीं किया। बाबर ने अपने बंगाल अभियान के दवरान गंडक कर्थ के पार हाजी पूर में अपनी से टुकडी को भेजा था। 1572 इस्वी से 1574 इस्वी के दवरान बंगाल बिद्रो को कुचलने के क्रम में अकबर किस्यना ने दो बार हाजी पूरकीले पर घेरा डारा था। 18 सदी के दवरान अफगानों द्वारा तिरहुट कहलाने वाले इस परदेश पर कबजा किया। स्वतंतरता आंदोरन के समय बैसाली के सहीदों की अग्रणी भूमिका रही है। 1924 में महात्मा गाधी का बैसाली में तीन बार आगमन हुआ। 22 जीले की भाववलिक इस्थिती बैसाली जीले की चोववदी। 42 जिले के उतर में मुजफरपुर जिला, दक्सिन में पतना जिला, पूरा में समस्थी पूर तथा पच्छी में सारंजिला अवस्तित है 42 जिले का च्छेतरपल 266 बर किलोमीटर है बैसाली जीले का जल संक्या बर्स 2021 के उन्सार 34,95,201 है बैसाली जीले का गनत्तु है 1,335 प्रती बर किलोमीटर लिंगा नुतात 1,000 पूरुस पर 895 मढ़ला है सचसरताद और 66,06 प्रतिसत बैसाली जीले की परमुक्ष नदियां गंगा तथा गंडक है परशाशनिक विभाग बैसाली जीले में तीन उन्मंडल है हाजिपूर, महुआ तथा महनार बैसाली जीले में 19 परखंड है गुरावल, चेहरकला, जन्दाहा, देशरी, पटेरी, बेलसर, पातेपूर, प्रेमराज, बिंदुपूर, भगवानपूर, महुआ, महनार, राजापाकर, रागोपूर, लालगंज, सराय, सहदेई बुजुर्ग, बैसाली तथा हाजिपूर बैसाली जीले में 29 ग्राम पंचायत तथा 1630 गाउं है, बैसाली जीले में 22 थाने तथा 6 सुरक्षा चोकी है, बैसाली जीले में 8 बिधान सबाशीट है, हाजीपूर बिधान सबाशीट, महनार बिधान सबाशीट, लालगंज बिधान सबाशीट, पातेपूर बिधान सबा सिट महोगा विधान सबाशीट राजा पाकल विधान सबाशीट सबाशष, ब fälltर नाधो हूपुर विधान सबाशिट हैं चुका 22 सब्सक्राइब क्रीवर्ण जिले केथ और आहिर, पर आविम यूतलो यूतला और तथा 89 विद्याले हैं इसके अत्रिक्त सर्व शिक्षा अभ्यान के अंतर्गत 15 विद्याले 246 नौश्रीजित प्रात्मी विद्याले 210 बाल विकास विद्याले 6 चरवाहा विद्याले तथा 129 विद्याले खोले गए हैं बैसाली जिले के पर्मुक डिग्री कलेज, राज नरायन महाविद्याले हाजीपूर, देवचन महाविद्याले हाजीपूर, जमनी लाल महाविद्याले हाजीपूर, बैसाली महिला महाविद्याले हाजीपूर, अक्षय वट महाविद्याले महुआ, सम्ता महाविद्याले, और अनिया जम्दाहा, डिग्री महाविद्याले भागवानपूर, अवद बिहारी सिन महाविद्याले लारगोज, ये सभी महाविद्याले डक्डर, बाबा साहे भीमराब अम्बेत कर विस विद्याले मुझवफरपूर से अंगिभूत है। बैशाली जिले की प्रमुक दर्शनिय अस्थल, नमबर एक असोक अस्थम्ब, बैशाली में हुए महात्मा बूध के अंदिर मुवदेश की याद में, शम्राट असोक ने नगर के समीब, कोलुआ में लाल बालुआ पत्थर के एकाशम सीम अस्थम की अस्थापना की दो बौध अस्थूप, दूसरे बौध परिशत की याद यहां पर दो बौध अस्थूबों का निमान किया गया था, पहले तत्था दूसरे अस्थूब में भगवान बूध की अस्थियां मिली है, यह अस्थान बौध अनुवाईयों के लिए काफी महत्मून है, नमबर अभिशेक फूस्प करणी, बैसाली में नौ निर्वासित सासक को इस सरोवर बे असनान के पहचात, अपने पद, गोपनियता और गर्राज के प्रतिन निष्ठा की सपत दिलाई जाती थी, इसी के नजदिक लिच्वी अस्थूप तथा विश्वसांति अस्थूप इस्थ नुमबर 4, राजा विशाल का गर, एक किलोमीटर परिधिक के चारो तरफ तथा दो मीटर उंची दीवार है, जिसके चारो तरफ 43 मीटर चोड़ी खाई थी, ऐसा माना जाता था कि यह राजा विशाल का राजमहल या लिश्वीकाल का सांसथ था, नमबर पांच कुंडलपूर या कुंडग्राम यह जगह जयन धर्म के चविसमें तिर्थकर भगवान महाबीर का जर्म अस्तल होने के कारण काफी पवित्र माना जाता है। बैसाली से इसकी दूरी चार किलोमेटर के आस्पास है। यहीं बशाठ गाउं में प्रकिर्टिक जयन साश्त्रेम अहिंसा संस्थान भी इस्तित है। प्रती बर्ष बैसाली महोत्सव का आयोजन जयन धर्म के चविसमें तिर्थकर भगवान महाबीर के जर्म दिवस पर बैसाक पुन्निमा को किया जाता है। अपरेल के मध में आयोजित होने वाले इस राजकिय उत्सव में देश बिदेश के कला प्रेमी भाग लेने आते हैं। नमबर साथ विश्वशांती अस्तूब जपान के निवपोनजी समुदाय द्वरा बनाया गया विश्वशांती अस्तूब बैसाली का एक प्रमुख दर्शनी अस्तल है। यहाँ पर चमुखी महादेव मंदिर 52 पोकर मंदिर तथा बैसाली शंग्रालय भी इस्तित है। नमबर आठ असनपूर्काली मंदिर हशनपूर्काली मंदिर बैसाली जिले के पुर्व भाग में इस्तित है। नमबर नव, गणीनात धर्म अस्तली, पलवया धाम, विश्व प्रसिद बाबा गणीनात धाम, बैसाली के पावल भूमी पर इस्तित है, यहां हर साल देश बिदेश के कोने कोने से भक्त लोग आते हैं. नमबर दस, कौन हारा घाट, गंगा और गंडग के पवित्र संगम पबसे, कौन हारा घाट की महिमा विश्व पुडान में बढ़नित है, यह घाट हिंडूओं का पवित्र अस्तल है. नमबर एकार, महात्मा गांधी सेतू, बैसाली जीले कोराइधानी पतना से जोडने वाली मुख सेतू, हाजीपुर पतना मुख मारिक पर, गंगा नदीप अवस्थित महात्मा गांधी सेतू है, जिसकी लंबाई 5.6 किलमीटर तथा इसमें 46 पाया है, यह एसिया का सबसे बड़ा लंबा नदी सेतू है, इसके अनामे बैसाली में और भी अनिक परसित प्रयटन अवस्थल अवस्थित हैं, जैसे नेपाली 56 मंदिल, रमचावरा मंदिल, भुया अस्तान, बुरिमाई का मंदिल, हाजी साहब, मकदुम सराय का मजार इत्यादी प्रमुख है, तो मै सब्सक्राइब करें, और हाँ, अपनी पलत के लिए कोमेट कर, अवाज सेयर करें, मैंने वीडियो को आन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,